HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे हो। तो आज की जो हमारी रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि KYA WO AAPKO MISS KAR RAHE HAIN, ठीक है। ये हमारा आज का टॉपिक है। देखेंगे कि KYA WO AAPKO MISS KAR RAHE HAIN, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, फीलिंग्स क्या हैं, ठीक है। ये हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं, ठीक है। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, सो इस बात का आपको ख्याल रखना है, ठीक है। तो चलिए फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जीज़ और आपके एनर्जीज़। पहले मैं आपके बारे में देखूंगी कि आपकी एनर्जीज़ क्या है, ठीक है। फिर मैं आपके पर्सन के लिए रीडिंग करूंगी, ठीक है। सो इससे आप अपने, अ, जो है एनर्जीज़ यानी कि अपने सिचुएशन को रिलेट कर पाओगे और जान पाओगे कि ये रीडिंग आपके लिए है भी कि नहीं है, ठीक है। तो चलो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी, जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं इनकी एनर्जीज़ बताइए, प्लीज़ गाइड कीजिए, ठीक है। यहाँ पे फ्लेक्सिबल का कार्ड आया है नंबर 19, ठीक है, okay. ओ number 3 between worlds, okay okay, new life, ठीक है। सो यहाँ पे कार्ड्स आ चुके हैं मेरे पास। तो यहाँ पे जो कार्ड्स हैं वो मुझे बता रहे हैं आपकी एनर्जीज। तो देखो यहाँ पे क्या है कि आपके कार्ड्स में मुझे सबसे पहले तो ये दिख रहा है कि आप जो हो अपने पास्ट को लेकर के परेशान चल रहे हो, ठीक है। अपने पास्ट को लेकर के परेशान नज़र आ रहे हो मुझे। यहाँ पे जो कार्ड्स हैं क्लियर हैं कि आपकी कुछ, अ, सपने हैं, आपके कुछ डिज़ायर्स हैं जिसको आपको कंप्लीट करना है, और आप जो हो यहाँ पे Divine पे भरोसा कर रहे हो, Divine पे एकदम, अ, जो है काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हो। और यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आप जो है आंखें बंद करके अब अपनी ज़िंदगी में जो है ना आगे कुछ करने के बारे में सोच रहे हो, आंखें बंद करके यानी कि आगे बढ़ने के बारे में, ठीक है। मतलब अपनी इंट्यूशंस पे, अपने गॉड पे, Divine पे भरोसा करके, ठीक। यहाँ पे कुछ इस तरह के कार्ड्स हैं। यहाँ पे, अ, मुझे नज़र आ रहा है कि आप कुछ डिसीज़न लेने के बारे में भी थिंकिंग कर रहे हो, कुछ डिसीज़न लेना है आपको। आपके थॉट्स जो है आपके, अ, अपने पर्सन के बारे में, अपने रिलेशनशिप के बारे में बहुत बड़े-बड़े हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा थिंकिंग भी है यहाँ पे, काफ़ी कुछ सही करने के बारे में भी जो है ना यहाँ पे आप सोच रहे हो।
और यहाँ पे मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि आप जो है, आप जो हो ना यहाँ एक एक अपने रिलेशनशिप को लेकर के जो है आ, देखो पास्ट में जो चीज़ें हुई हैं, ठीक है, और पास्ट की चीज़ों को लेकर के आप आगे नहीं बढ़ सकते, आपको ये एहसास हो रहा है और आप थोड़ा सा जो है ना अपने आप को आगे की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हो। यानी कि जो आपका रिलेशनशिप है, इस रिलेशनशिप में आपने बहुत कुछ सीखा है, ठीक है, आपने बहुत कुछ सीखा है और आपने ये भी सीखा है कि आपकी वैल्यू क्या है, आपके लिए क्या इम्पोर्टेंट है, कौन आपकी वैल्यू करता है, कौन आपकी वैल्यू नहीं करता है, यानी कि आपके पर्सन आपकी वैल्यू समझते हैं नहीं समझते हैं, अब आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है और आपको काफ़ी हद तक समझ में आ भी गया है कि आपको इस रिलेशनशिप में रहना है, नहीं रहना है, क्या करना है, है ना। तो इस तरह की भी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि थोड़ा सा जो है ना चेंज चाहते हो आप अपनी लाइफ में, चेंजेस करने का वेट कर रहे हो, या कहें तो आगे बढ़ना अब एकदम से आपके लिए कंपलसरी हो गया कि नहीं मुझे आगे बढ़ना है। अपने रिलेशनशिप में कुछ चीज़ें सही नहीं हो रही हैं, सिर्फ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, सो इससे अच्छा है कि हम आगे बढ़ें, ठीक है। तो यहाँ पे यही है। और आपके लाइफ में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि नए रिलेशनशिप में जाने को तैयार हैं, ठीक है, नए रिलेशनशिप में जाने के बारे में भी थिंकिंग कर रहे हैं, या फिर एक नए रिलेशनशिप में कहें तो, या फिर एक न्यू बिगनिंग अपनी लाइफ में, ठीक है, करने के बारे में थिंकिंग चल रही है, ठीक है। क्योंकि पुराने फेज़ में, पुराने दौर में रहने से तो अच्छा है ना कि हम अपनी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग करें, है ना। और रोने धोने से तो अच्छा है ना कि हाँ आप जो है अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है ना। तो मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आप कुछ लोग जो है यहाँ पे अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, यानी कि नए कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि इनका जो पुराना कनेक्शन है काफ़ी टॉक्सिक कनेक्शन रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो है ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपने, आपको अपनी ज़िंदगी में जो है ना कुछ बहुत सारे एक्सपीरियंस भी हुए हैं, बहुत सारे यहाँ पे चेंजेस भी आए हैं आपकी लाइफ में। तो यहाँ पे अब फ्लेक्सिबल होने की बात चल रही है। यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि अब जो है आप काफ़ी हद तक समझ चुके हो कि आपको जो है फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है पुरानी चीज़ों को छोड़ करके आगे बढ़ने में ही जो है फ्यूचर सिक्योर है, ठीक है। तो मुझे ये नज़र आ रहा है कि अब जो है आप समझ चुके हो कि अपने रिलेशनशिप को, ठीक है, अपने रिलेशनशिप को अगर सही करना है तो थोड़ा फ्लेक्सिबल भी होने की ज़रूरत है। यहाँ पे जो टाइम है ये फ्लेक्सिबल होने की बात करता है, ठीक है। यहाँ पे ये नज़र आ रहा है कि आपको टाइम सिखा रहा है, आपको वक्त सिखा रहा है। कुछ लोगों को जो है ना, इनका वक्त, इनके वक्त ने इनको काफ़ी कुछ सिखाया है, तो आपने अपने वक्त से काफ़ी कुछ सीख करके ये डिसीज़न कहीं हद तक ले लिया है कि हाँ मुझे अब आगे लाइफ में क्या करना है, ठीक है। अपना, अपने लव रिलेशनशिप को लेकर के ही सिर्फ या फिर परेशान रह कर के ही आपको अपनी लाइफ को बर्बाद नहीं करना है। काफ़ी लोगों ने डिसाइड कर लिया है, ठीक है, कि हाँ मुझे अभी जो है अपने लव, एक लव पे थोड़ा कम फोकस करके अपने करियर पे, अपनी पर्सनल लाइफ पे भी फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो इस कदर के, इस तरह के भी कार्ड्स मेरे पास हैं जो कि मुझे बता रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है न्यू लाइफ का कार्ड आया है मेरे पास, न्यू लाइफ, ठीक है। तो न्यू लाइफ मैंने कहा है कि कुछ लोग जो है नए रिलेशनशिप में जाने को, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ के लिए वेट कर रहे हैं। यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है जैसे कि एक, एक होता है ना कि आप अपने आप को हील करने के लिए सॉन्ग वगैरह भी सुन रहे हो, अपने आप को जो है यहाँ पे नेचर से कनेक्ट कर रहे हो। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके सपने हैं, ठीक है, आपने सपने देखे हैं जिसको आप सच करने के लिए, उस उनको साकार करने के लिए आप चाहते हो कि मैं अपना जो है पूरा टाइम अपने लव पे, अपने पर्सन पे फोकस ना करके अपनी प्रोफेशनल लाइफ पे, अपने करियर पे भी थोड़ा फोकस करूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा मुझे जो है ना, मुझे नज़र आ रहा है कि थोड़ा सा आप अपने आप के हीलिंग पे भी फोकस कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आप जो हो, यहाँ पे फिर से मुझे वही कनेक्शन दिख रहा है कि आप किसी ऐसे पर्सन के लिए थोड़ा सा जो है ना एक्साइटमेंट महसूस कर रहे हो। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपको जो है अपने पर्सन के साथ साथ किसी और, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि उनका कोई नया पर्सन मिला है किसी ऑनलाइन, किसी भी ऑनलाइन के थ्रू या फिर कैसे भी, आप उनके साथ थोड़ा सा जो है ना कंफर्ट फील कर रहे हो, उनसे बात करने में कंफर्टेबल फील कर रहे हो, उनके साथ थोड़ा सा आप आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हो। इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। तो आप अपने पर्सन को थोड़ा सा कम, मुझे नज़र आ रहा है कि थोड़ा सा कम आप उनसे, अपने पर्सन से जो अभी आपके करेंट पर्सन है उनसे थोड़ा सा जो है ना आप साइड होने की कोशिश कर रहे हो, मतलब अपने आप को निकालने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि आपको इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा दर्द मिला है, तकलीफ़ मिली है, जिससे आपको, आपने अपना इतना टाइम दिया है अपने इस रिलेशनशिप में और इतना कुछ किया है, लेकिन फिर भी आपको कुछ मिला नहीं है, है ना। तो उसको सारी चीज़ों को देखते हुए आप डिसाइड कर रहे हो कि मुझे थोड़ा सा जो है ना अब आगे बढ़ना चाहिए, या अब, अब जब ये पर्सन मेरी लाइफ में आ रहा है, कोई नया पर्सन, तो उसको चांस देना चाहिए। कुछ लोग ऐसा सोच रहे हैं, कुछ लोग अपने पर्सन का जो है ना यहाँ पे वेट कर रहे हैं, ठीक है, जो अब अभी उनके ओल्ड पर्सन ही है उनसे ही जो है ना डील करने के बारे में सोच रहे हैं। तो अभी जो है कुछ लोग जो है अपने पर्सन के बारे में जो भी अभी जो नए पर्सन के साथ रिलेशनशिप जोड़ना चाहते हैं तो उनके लिए भी हम रीडिंग कर रहे हैं कि हाँ KYA WO AAPKO MISS KAR RAHE HAIN। और जो लोग पुराने अपने पर्सन के लिए, यानी कि जिनका एक्स है, ठीक है, यानी कि आप अपने पर्सन के साथ रिलेशनशिप, पुराने पर्सन के साथ ही रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहते हो, तो उनके लिए भी हम रीडिंग कर रहे हैं कि KYA WO AAPKO MISS KAR RAHE HAIN कि नहीं, ठीक है। तो चलो कार्ड्स निकालते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, देखो ये कार्ड्स ऐसे ही हैं। <laughs> जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, क्या उनके पर्सन उनको मिस कर रहे हैं? प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, सो the emperor का कार्ड है। आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा ईगो वाले पर्सन है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है इस पर्सन को, एटीट्यूड बहुत है आपके पर्सन को। और चलो और कार्ड्स निकालते हैं। Please guide me. Knight of pentacles, okay, death का कार्ड है, जस्टिस है, सेवन ऑफ वैंड्स है, टेन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो यहाँ पे बात करते हैं साइन की। Bottom of the deck six of wands, wow. तो यहाँ पे आपके जो पर्सन हैं आपको मिस कर रहे हैं कि नहीं, इनकी अगर फीलिंग को मैं देखूँ तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपके बारे में सोच तो रहे हैं, ठीक है, आपके लिए सोच तो रहे हैं, लेकिन इनका एक ये भी मुझे नज़र आ रहा है कि अपने ईगो की वजह से, अपने गुस्से की वजह से ये आपको हर्ट करते हैं, ठीक है। आप जिस भी पर्सन के लिए देख रहे हो, अपने नए रिलेशनशिप के लिए देख रहे हो, या फिर आपका जो अभी करंट रिलेशनशिप यानी कि जो पास्ट का यानी कि एक्स के लिए देख रहे हो, तो उनके लिए भी है, हर किसी किसी के लिए भी आप देखना चाहते हो वो देख सकते हो। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है बहुत ज़्यादा ईगो वाले हैं, एकदम एटीट्यूड में रहते हैं। और ये पर्सन आपको जो है ना, देखो यहाँ पे मिस कर रहे हैं कि नहीं, ये पर्सन यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। ये पर्सन आने के बारे में सोच रहे हैं, यानी कि ये पर्सन न्यू बिगनिंग, यानी कि ये पर्सन मिस कर रहे हैं आपको। देख रहे हो फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ये पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं या फिर आपसे मिल नहीं रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन है। इस इस पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जिसकी वजह से ये पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे ये आपको मिस कर रहे हैं, देख रहे हो फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी, यहाँ पे सैड एनर्जी है, यहाँ पे आपके पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं। यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि मिस करके ये पर्सन जो है ना यहाँ पे एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं यहाँ, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मैं जो इन और आउट इन और आउट जो करता रहता रहता हूँ, यानी कि ये जो इन और आउट करते रहते हैं इससे आ, इनके पर्सन की जो है यानी कि आपकी लाइफ डिस्टर्ब होती है, तो उसके बारे में भी आपके पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। ये पर्सन जो है यहाँ पे इस सिचुएशन को ख़त्म करके यहाँ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, यहाँ पे ये बैलेंस बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ ऐसा है आपके पर्सन पूरी तरीके से बैलेंस बनाना चाहते हैं। यहाँ पे ये पर्सन की थिंकिंग मुझे नज़र आती है कि ये पर्सन को रियलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। ये पर्सन आपको मिस करके रियलाइज़ कर रहे हैं कि इन्होंने क्या कुछ गलतियाँ की हैं, ठीक है, और इनको क्या कुछ करना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पे मुझे रियलाइजेशन भी नज़र आ रहा है इनका, इनका ये भी नज़र आ रहा है कि ये पर्सन किस कदर आपसे जो है कनेक्ट होना चाहते हैं। यहाँ पे जो है कार्ड्स बताते हैं कि सारा सेपरेशन, सारा दर्द, सारी तकलीफ़ को ये पर्सन ख़त्म करके एक नए तरीके से शुरुआत करना चाहते हैं। ये पर्सन न्यू बिगनिंग करने के मूड में है, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन स्टैंड भी लेने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे आप दोनों के बीच में अगर फैमिली इश्यूज़ हैं, ठीक है, फैमिली प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, तो यहाँ पे ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं। एक तरफ आप जो है अपने नए रिलेशनशिप में आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हो और एक तरफ आपके जो है एक्स है या फिर आपके जो नए पर्सन हैं या फिर पुराने पर्सन ही है, ठीक है, आपकी लाइफ में आने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। तो न्यू बिगनिंग यहाँ पे होने वाली है क्योंकि यहाँ पे एक्शन का कार्ड मुझे नज़र आ रहा है। आपके पर्सन जो है आपको लेकर के काफ़ी पॉजिटिव है। ये पर्सन जो है अब आपके लिए स्टैंड लेने के बारे में सोच रहे हैं। देखो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना स्टैंड लेकर के इनको क्या करना है, इस रिलेशनशिप में आगे जाना है, नहीं जाना है, इस रिलेशनशिप को छोड़ना है, है ना। तो ये एक डिसीज़न ले चुके हैं। पहले ये इस पर्सन को डिसीज़न लेना नहीं आता था, ये क्लियर नहीं थे डिसीज़न लेने में, लेकिन अब जो है ये पर्सन क्लियर हो चुके हैं क्योंकि इनको बहुत अच्छे से रियलाइज़ हो चुका है कि आगे फ्यूचर किसके साथ सेफ़ है, क्या सही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इनकी एनर्जीज जो है चेक कर पा रही हूँ कि ये आपकी तरफ बढ़ने को जो है यहाँ पे इनकी चाहत है, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी एनर्जी है आपकी तरफ बढ़ना और आपकी एनर्जी है क्या, अपने पर्सन के ऊपर ज़्यादा फोकस करके ना रहना और अपने जो है पर्सनल लाइफ पे ज़्यादा फोकस करना, अपने जॉब पे, अपने करियर पे ज़्यादा फोकस करना। तो कुछ लोगों की एनर्जी मुझे इस तरह की नज़र आ रही है, ठीक है। तो बात करते हैं कि आपके जो पर्सन हैं आपको मिस कर रहे हैं तो ये कब तक एक्शन लेंगे, कब तक जो है आपकी लाइफ में आएंगे, ठीक है। तो फिर मैं एनर्जी ऑरिकल कार्ड से आपके पर्सन की एनर्जी ऑरिकल कार्ड से देखती हूँ कि आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है। Please guide me. Okay, so यहाँ पे ज़्यादा कार्ड्स हैं बट यहाँ पे जो है ये कार्ड आया है मेरे पास, ठीक है, जो कि फर्स्ट कार्ड आया है। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं यहाँ पे ये अपनी फैमिली को मना रहे हैं, ठीक है, ये अपनी फैमिली से बात करने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे अगर फैमिली में आप दोनों के इश्यूज़ थे, जैसा कि मैंने कहा कि फैमिली की वजह से आपके पर्सन आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे थे, तो यहाँ पे अब ये पर्सन जो है ना फैमिली से बात कर रहे हैं, फैमिली को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। इनकी एनर्जी मुझे यही नज़र आ रही है कि फैमिली से बात करके जो है ना यहाँ पे अपने रिलेशनशिप को सक्सेसफुल करना है। कॉर्नकॉपिया का कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जो पर्सन हैं मुझे काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग। यहाँ पे ये पर्सन एक्शन लेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो बहुत ज़्यादा थिंकिंग कर रहे हैं। यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन डीपली थिंकिंग करके इनको समझ में आ रहा है कि क्या क्या प्लानिंग किया जाए, क्या क्या किया जाए जिससे इस रिलेशनशिप में इनको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। तो आप अगर आगे बढ़ना चाहते हो तो बढ़ सकते हो, बट ये पर्सन आपकी लाइफ में आने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे ये जो है आपको मिस कर रहे हैं और अपने रिलेशनशिप को आगे मैरिज तक ले जाने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। सो ऐसा कार्ड मुझे आया है, ठीक। ओके, सो आपके पर्सन कब तक बात करेंगे आपसे, ये पूछना है ना आपको, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मेरे पास कार्ड्स हैं जिसके अनुसार से, ओके, नंबर जो है यहाँ पे मुझे नंबर दिख रहा है, ओके नंबर टू, ठीक है, two days two weeks two month, ठीक है, two days two weeks two month यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन इतने टाइम में आपसे बात करेंगे, ठीक है। और हर रीडिंग में आपको अलग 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 जो है ना नंबर्स सुनने को मिलेंगे, तो ऐसा नहीं है कि एक रीडिंग में, हर रीडिंग में एक ही नंबर आएगा आपका, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। सो आप लोग यही समझो कि जनरल रीडिंग है, वैसे ही लेना है आपको, ठीक है। सो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगले रीडिंग में। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं तब तक अगले रीडिंग में, वो रीडिंग इससे छोटी होगी, ठीक है। Thank you so much, bye bye.